नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के चैनल ग्रीन ट्रेडर में। और निफ्टी का हम लोग एनालिसिस करेंगे मंडे के लिए। मंडे का दिन रहने वाला है और बहुत ही तहलकेबाजी होने वाली है। जैसा कि एसजीएक्स निफ्टी और डाउ जोन्स में गिरावट आई है तो मुझे पता है आप लोग बहुत बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। तो एक एक करके मैं बहुत अच्छे से समझाने वाला हूं कि मार्केट में मंडे के दिन क्या हो सकता है, कितना फॉल आएगा, तो क्या करना है, और वीकली चार्ट क्या कह रहा है, मंथली चार्ट क्या कह रहा है, और डेली चार्ट पे हमारे पास क्या इंफॉर्मेशन है जिससे हम आगे के मूव कैप्चर कर सकते हैं। तो ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहली रिक्वेस्ट आप लोगों से यही है, वीडियो को स्किप नहीं करना है, ठीक है। स्किप करोगे तो चीजें छूट जाएंगी, आपको समझ में नहीं आएगा, आधा सुनोगे आधा समझोगे। मंडे को मार्केट खुलेगा, एक दो दिन वैसे ही निकल चुका होगा और फिर पता नहीं आप लोग क्या करोगे। तो आइए एनालिसिस को शुरू करते हैं। मैं इसमें सिर्फ निफ्टी कवर करने वाला हूं, बैंक निफ्टी को मैं अलग से आप लोगों को समझाऊंगा। तो थोड़ा सा आप लोगों को ये चीज याद होगी, अगर मैं थोड़ा सा पीछे लेके जाऊंगा कि ये मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाया था कि ये जो राइजेज हैं, ठीक है, ये 70 टू 80 डिग्री के राइजेज हैं, ठीक है, 70 टू 80 डिग्री के राइजेज हैं। तो ऐसे राइज कभी भी सस्टेन नहीं होते हैं, ठीक है। हमेशा बिल्कुल ऐसे चलती हुई चीज एक अच्छी चीज मानी जाती है। ये बिल्कुल खड़ी चढ़ाई तो वो करेक्ट करता ही करता है, ठीक है। तो हमें एक सिग्नल मिला यहां पर, हमने यहां से सेल मारा, यहाँ पे नीचे आए। ये आप सब जो नए लोग जुड़े हैं उनके लिए। अब लास्ट वीक में बहुत बढ़िया हमें मंडे को एक जबरदस्त गैप डाउन मिला जो कि हमने पूरा कैप्चर किया। Then हमने अपने अप मूव भी कैप्चर किए। अब जो लास्ट वाले दिन क्या हुआ है, अच्छा खासा जो क्लोजिंग आई थी 17,392। और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज, इस दिन जो हाई लगा था ना 17,414 का हाई लगा, 17,400 के ऊपर आएगा, 0.6 कुछ जैसे था। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, मैं जो आपके साथ अभी शेयर कर रहा हूँ, एक आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे जो हमारे साथ चार्ट खुला हुआ है दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको समझाऊंगा। आपके साथ मैंने पैटर्न पहले भी शेयर किया था, थोड़ा सा मैं इसको मोटा कर दूं, ये कि A B C, then एक पूरी link wave, then again A B C, then पूरी एक लिंक वेव। तो क्या फिर ये ए एक बी बनेगा, ठीक है, फिर ऐसे नीचे जाएगा या फिर ये नीचे ही चलता चला जाएगा। हमें ये चीज जाननी है और ये चीज मैं आपके साथ पिछली वीकली एनालिसिस में हमेशा शेयर करता हूं आया हूं कि ये लो मेरे हिसाब से टूटना चाहिए और 15,300 का हमें टारगेट दिखना चाहिए। बट बात जो आती है, बात आती है कि ये एक मूव हमें मिला है तो यहां से क्या बी वेव बनेगी, क्या फिर ऐसे हम लोग जाएंगे, ये है मेन चीज। तो जो मैं आपको सेल करने से लास्ट 3-4 दिन से देखा होगा आपने, मैं सेल के ट्रेड नहीं दे रहा था। ट्यूसडे वेडनेसडे थर्सडे आपको बाय ही बोल रहा था। तो ये वाला मूव मेरे दिमाग में था, इसके रीजन यही था। और यहां से तभी आप लोगों ने 17,392 तक तेजी भी करी। और अभी फ्राइडे को 17,200 सलामत रहने पर भी मैंने बाई बोला था, वहां से मार्केट 17,300 के 315 300 कुछ आया, ठीक है। बट फर्दर तेजी के लिए इसको जो लेवल निकालना था, टेकन आउट करना था, वो था ये। ये लेवल बहुत जरूरी है, नोट कर लीजिए, ठीक है। अगर निफ्टी को 17,450 17,500 के दर्शन कराने हैं तो ये एक लेवल है जो उसको बिल्कुल टेक आउट करना पड़ेगा, ठीक है। पर अभी हमारे पास क्या सीन सिनेरियो इंफॉर्मेशन जो अपने वीकली चार्ट के हिसाब से है, ये एक जोन आप देख रहे होंगे, और ये जोन है आपका ऊपर जो है, जो चीज है वो है 17,000 और नीचे है 16,800। पिछले 4 से 5 महीने में आपने बहुत बार देखा होगा कि 16,800 पे आते ही घूम जाता है और आपको बहुत बार 17,300, 17,400 और इसको आगे लेके 17,600, इसको भी आगे लेके 17,800 तक के दर्शन कराता है इधर से घूम घूम के। ये आपने पिछले 4 से 5 महीने में बहुत बार देखा है, ठीक है। वो मैं आपको एक चीज दिखाना चाहूंगा, ये देखिए यहाँ पे आया, ये सबसे ये है आपका नवंबर का मंथ, नवंबर के मंथ में 16,800 आ गया, गया ऊपर, ये देखिए यहां तक गया, ये है 17,600। ध्यान से सुनेगा, मैं जो बताने वाला हूं बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। ये दिखाया इसने यहाँ पे 16,800 से, ये जो रेंज मैंने बक्सा जो बनाया हुआ है इसको समझ लीजिए आप, ये वही 200 पॉइंट की रेंज है। यहाँ पे आया, यहाँ से फिर एक तेजी करा के लेके गया और ये है आपका 17,600, ठीक है। Then again ये नीचे आया इसी जोन में, यहां से तो सीधा ही फिर ये ऊपर वाली लाइन को टैग करने गया, ये जो 3 बार इसने टैग किया, ठीक है। चलिए ये चीज हो गई। Then again ये फिर इसी बक्से के इसी रेंज में आया, यहां से फिर इसने एक तेजी करी, ये आपको दिख रहा होगा हाई, तो हम इस बार एक बार देखते हैं कितना है ये 17,780। तो ये वाला हाई है आपका 17,780, ठीक है। अगेन फिर यहाँ पे दोबारा आया, यहां से फिर एक बार ये ऊपर गया, तो इस बार 17,400 तक गया, ये वाला हाई है आपका 17,400। Then ये एक बार फिर इधर आया, यहां से आपको लास्ट वीक में फिर ऊपर गया 17,414 दिखाया। तो इस जोन की ताकत ये है, समझ गए आप, इस जोन की ये ताकत है। और ये जोन क्या है, 16,800 से लेके 17,000।
ये ठीक है। तो इसके नीचे 16,800 के नीचे भैया पाताल लोक है, ठीक है, पाताल लोक है 16,800 के नीचे। ये हमें वीकली चार्ट से बहुत बढ़िया तरीके से कंफर्म होके हमारे सामने निकल के आ रहा है। तो ये मोटी चीज हो गई। अगर ये रेंज टूटती है, आप ये नोट कर लीजिए, अगर ये रेंज टूटती है, क्लोजिंग बेसिस आपकी क्लोजिंग 16,800 के नीचे आती है, तो आपके टारगेट फिर 16,400। मैं धीरे धीरे सारी चीजों पे आऊंगा दोस्तों, ध्यान से सुनते जाइए आप, ये आप तभी उसके साथ क्या कहते हैं रिलेट कर पाएंगे जो मैं इसके आगे बताने वाला हूं। 16,100, 15,900, 15,600, then ultimately 15,300। ये एक बार लेवल स्क्रीन पे आना चाहिए, ये मेरी स्टडी बोलती है, मैं आपके साथ पहले भी शेयर कर चुका हूं, ठीक है। अब आ जाइए, क्यों यहाँ पे क्या ये ए एक बी वेव बनेगी फिर ऐसे जाएगा, हम इसके बारे में आगे पढ़ाई करने के लिए एक बार को डेली चार्ट पे चलते हैं। ये है दोस्तों डेली चार्ट। अब डेली चार्ट पे मैं आपके साथ एक चीज शेयर करने वाला हूं। जब जब ये नीचे गिरता है, ठीक है, ऊपर वाली इस ट्रेंड लाइन को, ये जो मैंने यहां खींची है, जब जब ये नीचे गिरता है तो एक ट्रेंड लाइन फॉलो करते हुए गिरता है, ठीक है। ध्यान से सुनिएगा, ये देखिए, इसको कर देते हैं मोटा, ये देखिए आप, ये और ऐसी ही कुछ लाइन मैंने यहाँ पर आपके लिए बना रखी है। और यहीं पे इसको आपने देखा होगा, ये ट्रेंड लाइन पे ही यहाँ पे ये धोखा खा रहा था। आपने देखा होगा 2 घंटे से ज्यादा हो गए थे, 17,380 से लेके 17,400 के बीच में, यही जोन था, ठीक है। और इसको मैं आपको 2 घंटे के चार्ट पे लगा के और भी अच्छे से समझाता हूँ, ठीक है। ये देखिए, ये वही रेंज है, ये तो ये लाइन है भैया रेजिस्टेंस, और जब तक इसके ऊपर ना निकले, ठीक है, ये तो मैं बुल्स के लिए बता दूं, जब तक इसके ऊपर ना निकले कोई कॉल कैरी करके नहीं जानी है, कोई भी कॉल कैरी करके नहीं जानी है इस लाइन के आसपास, ठीक है, इस लाइन के आसपास। ये आप नोट कर लीजिए। सबसे पहली और बहुत इंपॉर्टेंट चीज आज के वीडियो की, जो कि डेली चार्ट से हमारे पास निकल के आ रही है इंफॉर्मेशन, क्योंकि मैंने आपको डेली चार्ट पे दिखाया जब जब ये फॉल लेता है इस ट्रेंड लाइन को फॉलो करते हुए, यहां से तीन बार इसने तीसरा फॉल चालू है इसका ही, ठीक है। यहां से, यहां से, यहां से एक ट्रेंड लाइन फॉलो करना शुरू कर देता है और एक बार नीचे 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 फॉल लेता रहता है, ठीक है। ये हमारे पास एक सबसे पहली इंफॉर्मेशन है कि कॉल बिल्कुल कैरी नहीं करनी है जब आप इस ट्रेंड लाइन के आसपास हैं, और बाय तो बिल्कुल नहीं करना है, मतलब लंबी दूरी के लिए नहीं सोचना है जब तक इस ट्रेंड लाइन को क्रॉस नहीं करे, ठीक है, जब तक इस ट्रेंड लाइन को क्रॉस ना करे। अब आज ये कि ये जो गिरावट वगैरह एसजीएक्स निफ्टी वगैरह हमको दिखा रहे हैं, भैया एसजीएक्स निफ्टी दिखा रहा है फिलहाल आपका 17,115, ठीक है। और मंडे को निक्कई वगैरह जैसे ग्लोबल सिनेरियो हमको दिखा रहे हैं, अगर कोई बड़ी खुशखबरी नहीं आती है, कोई बड़ी खुशखबरी नहीं आती है तो कोई अचंभे वाली बात नहीं होगी कि आप इस रेंज के बीच में खुले, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है। तो मेरा आपसे यही कहना है, मेरा आपसे यही कहना है, अगर आप ध्यान से सुनिए, ध्यान से सुनिए, बहुत ध्यान से सुनिए। अब मंडे को ट्रेडिंग कैसे करनी है मैं उसके बारे में डिस्कस कर रहा हूं, ठीक है। मंडे को अगर आप 16,800 से लेके 17,000 के बीच में ओपन होते हो, ठीक है, इसके बीच में ओपन होते हो, नो ट्रेड, नो ट्रेड, मैं बिल्कुल भी कोई भी ट्रेड नहीं लेना चाहूंगा, मुझे कोई ट्रेडिंग नहीं करनी है अगर मैं इसके बीच में खुलता हूं, ठीक है। फिर प्लान कैसे करना है मेरा भैया, सिंपल सा फॉर्मूला होगा, 16,800 टूटेगा, ठीक है, ये लेवल टूटेगा, मैं पोजिशनली शॉर्ट करूंगा, मैं निफ्टी को पोजिशनली शॉर्ट करूंगा। Any closing above this level, target मेरे नीचे 15,300 तक के हैं, ठीक है, वो मैंने आपको समझा दिया है। बहुत बढ़िया रिस्क एंड रिवॉर्ड मिलेगा इस लेवल के ब्रेक होने के बाद। एसएल लगाऊंगा any closing above this level, कोई भी क्लोजिंग इस लेवल के ऊपर, <coughs> सॉरी दोस्तों, 16,400 मेरा पहला टारगेट, यहाँ पे कुछ बुक करूंगा, 16,100 मेरा दूसरा टारगेट, कुछ यहाँ बुक करूंगा, 15,900 तीसरा, चौथा 15,600 जो कि ये वाला लो, और जब ये टेकन आउट होगा ये 15,300 से पहले रुकेगा नहीं, ठीक है। तो ये मेरे टारगेट रहेंगे अगर इसके नीचे जैसे ही जाता 16,800 टूटा, मैं सेल की गाड़ी में बैठ जाऊंगा, ठीक है। अब आ जाता है पॉइंट नंबर 2 कि भैया 16,800 के बीच में आके 17,000 के बीच में आके अगर नहीं टूटा मैं कोई ट्रेड नहीं करूंगा, मेरे लिए नो ट्रेडिंग जोन है। अब अगर ऊपर की तरफ 17,000 ब्रेक हो जाता है मैं बाई करूंगा, मैं बाई की गाड़ी में बैठ जाऊंगा, मेरा एसएल रहेगा 17,000 ही, इसके नीचे कोई 15 मिनट की कैंडल क्लोज हो और मेरे टारगेट ऊपर दोबारा से 17,300 17,400 रहेंगे, और ये मैक्सिमम 5 से 6 ट्रेडिंग सेशन का बाई रहेगा मेरे लिए, मैक्सिमम 5 से 6 ट्रेडिंग सेशन, ठीक है। अब आप बोलोगे कि भैया यहाँ पे क्यों 17,300 400 मुझे जैसे ही मिल गया, ये मुझे पता है इस लाइन को टच करने के लिए आ जाएगा दोबारा से, ठीक है, ये देखिए इस लाइन के आसपास फिर मैं बुक करके चला। आप देखिए जब भी नीचे गिरा है ऐसे गिर के दोबारा टच करने जाता है, दोबारा टच करने, ये देखिए दोबारा टच करने जाता है, तो ये गिर के एक बार है ऐसे गिर के ओपन यहाँ होके हो सकता है दोबारा अटेम्प्ट ले, it is very much possible, क्योंकि ये जोन ही ऐसा है। देखिए आप, तो गलती नहीं करनी है, गलती नहीं करनी है, प्लान अपना ऐसे ही करिए। 16,800 के नीचे ओपनिंग हो ये मुझे फिलहाल नहीं दिख रहा, ठीक है। बाकी देखते हैं मंडे चाय पे चर्चा भैया मिस ना करिएगा। इसके लेवल, इन दोनों लेवल के बीच में कैसे खुलेगा मैंने आपको समझा दिया है क्या करना है। अब आ जाता है कि नहीं भैया इतना नीचे नहीं, 17,000 के ऊपर ही रहता है, 17,000 के ऊपर रहता है भैया बाय करो, नो सेल। जो मर्जी सीन सिनेरियो, जितने मर्जी गंदे सीन सिनेरियो हो, पुतिन सुतिन जो मर्जी कर रहे हो, अगर इस लेवल के ऊपर ओपनिंग होती है ना, 17,000 के लेवल के ऊपर ओपनिंग होती है, मैं भैया 17,000 के नीचे कोई 15 मिनट की कैंडल क्लोज का लगाऊंगा एसएल, और बाय की गाड़ी में ही बैठा रहूंगा, और 17,300 400 ये मेरा टारगेट हो। बस सिंपल, मंडे को यही मेरे ट्रेडिंग प्लान है, इसी प्रकार से मैं ट्रेडिंग करना चाहूंगा। ये है हमारा मंडे का। अब दो तीन चीजें मुझे आपके साथ छोटे टाइम फ्रेम पे शेयर करनी है। मैं 30 मिनट का चार्ट लगाता हूं, ये देखिए लाइन ऊपर नीचे हो जाती है दोस्तों, ठीक है। ये 17,060-70, वैसे ये एक आप मार्क कर लीजिए कि जो एग्रेसिव है, ठीक है, अब क्लोजिंग बेसिस बात करते हैं कि मंडे की क्लोजिंग बेसिस, कोई भी निफ्टी की क्लोजिंग, ठीक है, जैसे मैं 17,000 के ऊपर रहते हुए बाय करने के लिए बोल रहा हूं आपको, बट अगर मंडे की कोई भी क्लोजिंग 17,060 के नीचे होती है, कोई भी क्लोजिंग 17,060 के नीचे होती है, it will be a negative closing, ठीक है। आप जब भी देखेंगे ये नीचे जब भी आया है, क्लोज इसने हमेशा इस लेवल के ऊपर ही किया है, ठीक है। ये मैं आपको डेली चार्ट में दिखाता हूँ, कोई भी क्लोजिंग इस लेवल के नीचे नहीं है पिछले 10 से 15 दिन में, ठीक है। ये मैंने लाइन आपके सामने अभी खींची, तभी मैंने छोटे टाइम फ्रेम टाइम इसको ब्रीच जरूर किया है इसने, ठीक है। ये देखिए 17,000 के पास आता है, यहाँ पे देखिए ये लाइन जो मैंने खींची है 17,000 के आसपास ही खींची, 17,000, ये देखिए 17,000 के आसपास ही लाइन खींची है। इसको टच जरूर करता है, बट क्लोजिंग हमेशा खींच के, हमेशा क्लोजिंग खींच के इसके ऊपर ही कर। ये ट्यूसडे वाला एक सीन सिनेरियो छोड़ दीजिए, पता नहीं लास्ट में किसकी क्या क्या दुश्मनी थी, एफआईज क्या ताकत दिखाना चाह रहे थे, ये फॉल उन्होंने लेके आया था, बट अगले दिन ही ऊपर। तो क्लोजिंग बेसिस क्लोजिंग बेसिस ये लेवल बहुत important, it will be counted a breakdown अगर इसके नीचे क्लोजिंग होती है, ठीक है। तो ये भी आप नोट करके रख लीजिए, यहां इसके क्लोजिंग ऊपर आती है तो निफ्टी ऊपर ही है भैया, ठीक है, निफ्टी फिर ऊपर ही है, ये आप मान के चलिए। फिर से दोबारा आपको 17,300 400 दिखाएगा, वहां से निकल जाना, वहां से निकल जाना है, ठीक है। अब आ जाइए मेरा व्यू क्या है, मेरा पर्सनल व्यू क्या है, मुझे क्या लगता है क्या होगा, ठीक है, मैं आपके साथ वो शेयर करता हूं। देखो दोस्तों, मुझे लगता है 16,800 या 17,000 के बीच में क्लोजिंग होती है, ठीक है, तो भैया फिर कोई मतलब मेरा जो पर्सनली मुझे लग रहा है मार्केट ऊपर ही जाएगा, ठीक है। इसके दो तीन कारण। पहला, दुनिया में चारों तरफ क्या हो गया है भैया अभी कि डूब जाएंगे, ठीक है, गए हम तो लुट गए, हम तो मर गए, हम तो गए। और रिटेलर क्या करेगा, पुट में घुसेगा। रिटेलर क्या करेगा, पुट में घुसेगा, ठीक है, पुट बाय करेगा। तो मंडे को ये 12-1 बजे तक नाटकबाजी करके अगर ये लेवल सलामत रहा, 11 से 12 बजे तक अगर 16,800 आपका सलामत रहा, तो फिर आप ऊपर के लेवल देखेंगे, निफ्टी फिर से आपको 17,300 से 17,400 दिखाएगा, अगर 16,800 11-12 बजे तक सलामत रहता है। और अगर 17,000 ही नहीं टूटता है, देखिए क्लोज ओपनिंग कहाँ होगी वो कोई नहीं जानता, ठीक है, कोई न्यूज आ जाती है, मार्केट थोड़ा सा सस्टेन करता है, निक्केई वगैरह ठीक ठाक रहते हैं, तो 17,000 टूटना भी मुश्किल है, ये भी मैं आपको बता दूं। अगर 17,000 के ऊपर ही रहता है तो भैया ट्यूसडे और वेडनेसडे इससे पहले पहले ही आपको 17,300-400 देखने को मिल जाए। ये है मेरा व्यू मार्केट को लेकर। ट्रेडिंग कैसे करनी है वो मैंने आपको इससे पहले बता दिया। फालतू हीरोगिरी फैंटम बनने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। ट्रेड हमेशा लेवल पे करो, व्यू बनाओ, मार्केट की नॉलेज सीखो, मार्केट को सीखो, पर जो भी आपने सीखा है क्या मार्केट उस हिसाब से चल रहा है तब ट्रेड लो, नहीं तो मार्केट मोगली वाली चड्डी भी नहीं छोड़ेगा, ठीक है। तो फिर से मैं लास्ट में कंक्लूड कर देता हूं आपके लिए। इन केस पहला सिनेरियो क्या है, 16,800 से लेके 17,000 के बीच में खुलता है, ये नो ट्रेडिंग जोन है, कोई ट्रेड नहीं लेना। आपने देखना है क्या ये चीज ब्रेक होती है, क्या ये चीज ब्रेक होती है। ये चीज ब्रेक हो, 15 मिनट की कैंडल का एसएल लगाओ, इस लेवल के ऊपर क्लोज होने का सेल करो, और ये पोजिशनल सेल होगा।
ये चीज ब्रेक होती है तो इसके नीचे दोबारा से 15 मिनट की कैंडल का एसएल लगाओ, ब्रेकआउट अगर ऊपर की तरफ जाएगा बाय करो, आपके टारगेट 17,300 से 400 है, 4 से 5 ट्रेडिंग सेशन में जो कि आ जाने चाहिए। That's it. ठीक है, मुझे अपना क्या लगता है, मैंने अपना पर्सनल व्यू आपके साथ शेयर कर दिया है। डेटा की वीडियो में ऑलरेडी शेयर कर चुका हूं, आप लोगों को अच्छे से समझा चुका हूं डेटा क्या बोलता है। ठीक है, चलिए thank you दोस्तों। इन केस आपको वीडियो पसंद आई हो लाइक कीजिएगा। ठीक है, ट्रेडिंग कैसे करनी है मैं वो भी समझाता हूँ, ये नहीं बोलता हूँ सीधा तेजी करिए मंदी करिए, भैया एसएल कहाँ रखना है बहुत जरूरी है। ठीक है, और स्क्रीन पे दिखने दीजिए। चलिए अरे एक बार मंथली चार्ट तो रह गया है, मंथली चार्ट लगाते हैं। मंथली चार्ट, ओहो मंथली चार्ट में तो एक रेड कैंडल बन चुकी है भाई, रेड कैंडल बन चुकी है। और जैसे कि मैंने आपको बताया था, ये जो लेवल है, ठीक है, ये है 17,464। इसके नीचे जब तक है तब तक तो चांसेस हैं ये बार बार इसी को टक्कर मारेंगे। ठीक है, ये है। और 16,800 के नीचे मंथली क्लोजिंग आनी इम्पॉसिबल लग रही है मुझे इम्पॉसिबल लग रही है। अब तक एक भी मंथ में इसके नीचे क्लोज, मंथ मतलब जो 30 तारीख 31 तारीख को क्लोजिंग आती है, आप देख लीजिए ये आपका अक्टूबर का मंथ है। ठीक है, नवंबर की क्लोजिंग ये है, दिसंबर, जैन, फेब, तो अब तक की जो लोवेस्ट मंथली क्लोजिंग है भैया वो फेब की है, और वो भी घूम फिर के आपकी 16,800 के ऊपर ही आई थी। ठीक है, अगर मंथली क्लोजिंग नेगेटिव भी होती है तो मुझे लगता है कि वो 16,800 के आसपास ही होगी। ये रेंज अगर टूटती है तो फिर दोबारा से वही जो हमारे टारगेट है उसके आसपास निफ्टी आना चाहिए, और ये जो लाइन है ये टच होनी चाहिए मंथली चार्ट पे 20 EMA। ठीक है, और अगर आप मंथली चार्ट देखना जानते हैं, अच्छे से देखते हैं, तो ये कोई ब्रेकडाउन नहीं है, ये एक रैली हुई, ये एक ट्रेंडी मूव है। ठीक है, एक बहुत ज़बरदस्त रैली हुई, बहुत 2 साल की रैली है ये लगभग, और उसके बाद एक आप देखेंगे तो फ्लैग पैटर्न बन रहा है। मंथली चार्ट की बात कर रहा हूँ, देख लीजिए आप, मार्केट गिरा कहाँ है भैया, यहाँ पे 18,600 का हाई है, 17,000 के आसपास मार्केट घूम रहा है। 18,600 का हाई सितंबर में लगा दिया था इसने, सितंबर में एक फ्लैग पैटर्न बन रहा है, तो एक हाई लगेगा, लगना चाहिए। ठीक है, चलिए देखते हैं, पर नीचे के कुछ लेवल पेंडिंग हैं, और ये साल में बड़ी तेजी नहीं है, ये मैं आपको बता रहा हूँ, ये ऐसे ही कंसोलिडेट करता रहेगा 3-4 महीने, तो अगले जून जुलाई से पहले तो कुछ नहीं होने वाला। चलिए, thank you very much.